नमस्कार, आप सुन रहे हैं Radio Hindustan और मैं हूँ आपके साथ आरजे स्वयं प्रभा। दोस्तों, एक छोटी सी गुजारिश है, आगे से मैं अपना नाम पूरा नहीं बताऊंगी, मैं सिर्फ आरजे स्वयं के नाम से आप सबके साथ रूबरू होऊंगी। ये आपके लिए एक सूचना है। चलिए दोस्तों, फिर बात करते हैं सोशल मीडिया की। सोशल मीडिया को बहुत लोग बहुत भला बुरा कहते हैं कि उसने ये बिगाड़ किया, वो ख़राब किया, ये गलत किया, लोग बिगड़ रहे हैं, लोग परेशान हो रहे हैं। लेकिन मेरा मानना है कि सोशल मीडिया के पास कुछ बुराइयां हैं तो बहुत सारी अच्छाइयाँ भी हैं। अब ये हम पर भी तो निर्भर करता है कि हम कहाँ से क्या पिक करते हैं, कहाँ से क्या चूज़ करते हैं, कहाँ से क्या उठाते हैं। तो मुझे तो भाई सोशल मीडिया पे बहुत सारी अच्छी अच्छी बातें पढ़ने को मिलती हैं, जानने को मिलती हैं और मेरा मन बड़ा खुश हो जाता है। तो अभी कुछ ही दिनों पहले ऐसे ही सर्फिंग करते करते मुझे एक बहुत ही प्यारी कहानी मिली। ये जितनी इंस्पिरेशनल है, जितनी प्रेरणादायक है, उतनी ही मोटिवेशनल भी है। और यह भी इस बात को प्रमाणित करती है कि साधन और संसाधन सबके पास सीमित होते हैं, कोई अफरात लेकर पैदा नहीं होता। लेकिन उसी सीमित साधन और संसाधन में कोई जब अपनी क्रिएटिविटी ऐड करके, अपनी सोच को ऐड करके, अपने सपनों को ऐड करके, अपने विचारों को ऐड करके, अपने विज़न को ऐड करके कुछ नया करता है तो वो हमेशा सभी के लिए प्रेरणादायी हो जाता है, सभी के लिए वंडरफुल हो जाता है, अमेजिंग हो जाता है। और ऐसी ही एक प्रेरणादायी कहानी है जो आज मैं आपके साथ साझा करने जा रही हूँ। क्या आप सोच सकते हैं कि महज पैंतालीस रुपए की सैलरी वाला एक टीचर क्या क्या कर सकता है? बल्कि मैं कहूँगी कि क्या नहीं कर सकता है, क्योंकि लक्ष्मण राव किर्लोस्कर ने यह साबित कर दिया कि आगे बढ़ने के लिए, जीवन में कुछ हासिल करने के लिए, जीवन में कुछ सफलताएं पाने के लिए जेब नहीं, सोच बड़ी होनी चाहिए। जी हाँ दोस्तों, किर्लोस्कर समूह के संस्थापक लक्ष्मण राव किर्लोस्कर भारत के प्रसिद्ध उद्योगपतियों में से एक थे। 20 जून अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी में मैसूर के निकट बेलगांव में उनका जन्म हुआ था और किर्लोस्कर ने भारत में उद्योगों का इतिहास रचा है। वैसे एक मज़ेदार बात मैं बताऊं, किर्लोस्कर का मन बचपन से पढ़ाई में नहीं लगता था।
ये है ना मज़ेदार बात? हम हमेशा बच्चों को डांटते हैं कि अरे पढ़ोगे लिखोगे नहीं तो क्या करोगे जीवन में। लेकिन दोस्तों, हर बात पढ़ाई लिखाई पर ही निर्भर नहीं है। तरक्की करने के लिए सोच सही होनी चाहिए। और ये बात किर्लोस्कर ने ही नहीं, बहुत सारे वैज्ञानिकों ने, बहुत सारे उद्योगपतियों ने, बहुत सारे सफल व्यक्तियों ने, चित्रकारों ने, कलाकारों ने, साहित्यकारों ने प्रमाणित किया है। और सबसे बड़ा उदाहरण तो हमारे पास कबीर दास का है, जिन्होंने खुद ही कहा है कि मसी कागज़ छुओ नहीं, कलम गही नहीं हाथ। जिन्होंने कागज़ भी नहीं छुआ, स्याही से जिनका कोई वास्ता नहीं, वो क्या क्या कह गए हैं कि आज पूरी दुनिया उन पर रिसर्च करती है और पीएचडी की डिग्री हासिल करती है। अब उस इंसान का दर्शन सोचिए, कितना बड़ा दर्शन है जिसको पूरी दुनिया जिसके आगे सर झुकाती है। तो बस यही बात है कि किर्लोस्कर जो थे वो बचपन से पढ़ने में बिल्कुल अच्छे नहीं थे, लेकिन बाद में उन्होंने मुंबई के जे जे स्कूल ऑफ आर्ट में मैकेनिकल ड्राइंग सीखी और मुंबई के विक्टोरिया जुबली टेक्निकल इंस्टीट्यूट में अध्यापक नियुक्त हो गए। मशीनों की ड्राइंग करते करते उन्हें मशीनों के बारे में काफ़ी सारी जानकारी हुई। फिर 1888 ईस्वी में उन्होंने अपने भाई रामू अन्ना के साथ मिलकर किर्लोस्कर ब्रदर्स नाम से एक छोटी सी साइकिल की दुकान खोली। धीरे धीरे उन्हें दुकान में ज़्यादा काम मिलने लगा तो उन्होंने नौकरी भी छोड़ दी और फिर चारा काटने की मशीन और लोहे के हल बनाने वाला छोटा सा कारखाना खोल लिया। मुश्किलें बहुत थी, मगर उनके मन में एक धुन थी कि मुझे कुछ अपना काम करना है, कुछ अलग काम करना है। तमाम मुश्किलों के बाद उन्होंने औंध के राजा से उधार लिया और 32 एकड़ बंजर ज़मीन खरीदी। ज़मीन तो बंजर थी, लेकिन उन्हें फैक्ट्री चलाने के लिए वैसे ही ज़मीन की ज़रूरत थी। लेकिन दोस्तों, उस ज़मीन की काया पलट कर दी गई। चलो, फैक्ट्री लगाने के लिए ज़मीन मिल गई, लेकिन मुश्किलें उतनी ही नहीं थी, और भी थी। किसानों को मशीन खरीदने के लिए मनाना भी बड़ा मुश्किल था। और ये एक बहुत महत्वपूर्ण बात है कि किर्लोस्कर को अपना पहला लोहे का हल बेचने में दो साल लग गए थे, लेकिन उन्होंने किसी भी कीमत पर हार नहीं मानी। जवाहरलाल नेहरू से लेकर लोकमान्य तिलक तक किर्लोस्कर की कामयाबी से बहुत ज़्यादा प्रभावित थे। किर्लोस्कर ने जो कंपनी बनाई, आज वो ढाई बिलियन डॉलर से भी ज़्यादा का विशाल समूह बन चुका है। किर्लोस्कर एक बहुत बड़ा ब्रांड है। किर्लोस्कर ने दुनिया को सिखाया कि अगर हौसला बुलंद हो तो कोई मंजिल मुश्किल नहीं होती।
तो दोस्तों, आज मैं आप सबके साथ इसी विषय पर बात करते करते आप सबसे भी यही अनुरोध करना चाहूँगी, अगर आप कुछ बड़ा करना चाहते हैं, कुछ नया करना चाहते हैं, तो हमेशा अपनी सोच को, अपनी क्रिएटिविटी को रिस्पेक्ट करिए, उस दिशा में प्रयास करिए और उस दिशा में आगे बढ़िए। चलिए दोस्तों, आज की इस मोटिवेशनल कहानी के साथ हम यहीं पर विदा लेते हैं, लेकिन चलते चलते आप सबके लिए ये संदेश, पानी बचाइए, पेड़ लगाइए और धरती को हरा भरा और सुंदर बनाइए, क्योंकि धरती हमारा घर है।